यशायाह के किताब में, यशायाह के किताब में लिखा गया है, जो जो यूहन्ना बोलता है, यशायाह में प्रोफेसाई किया 700 साल पहले यशायाह भविष्यद्वक्ता प्रोफेसाई करता है। आमीन। यीशु मसीह की मरना तय था, प्रोफेट, प्रोफेटिक है। आमीन। कोई उसे रोक नहीं सकता। हालेलुया। और हमारे लिए आशीष और भलाई का कारण बना। हाथ उठा के धन्यवाद यीशु। यीशु मसीह का मौत मेरे लिए आशीष है। यीशु मसीह ने मौत को अपनाया ताकि हमको मरने की दरकार नहीं, हमको दूसरा मौत नहीं, हमें प्रभु अनंत काल जीवन दिया। ओके, 17 वाक्य आपको पढ़ेंगे।
तब वे यीशु को ले गए।
तब वे यीशु को ले गए, तब वे यीशु को ले गए,
तब वे यीशु को ले गए और वह अपना क्रूस उठाए हुए
तब वे यीशु को ले गए। वह अपना क्रूस उठाए हुए
उस स्थान तक बाहर गया
उस स्थान तक बाहर गया
जो खोपड़ी का स्थान कहलाता है और इब्रानियों में गोलगोता।
जो खोपड़ी का स्थान कहलाता है। आमीन। Hallelujah, praise the Lord. यीशु मसीह खुद उस क्रूस को लेके साढ़े तीन साल बारह चेलों को बना, कोई चेला नजदीक नहीं, वो खुद अपना क्रूस को उठाया। मालूम है क्यों? ताकि हमारा और आपका क्रूस उठाए। हालेलुया। प्रभु की आशीषों को हमको दिलाने के लिए। हालेलुया। वे अपना क्रूस उठाकर क्या लिखा है? तब यीशु ने
और उस स्थान तक बाहर गया जो खोपड़ी का स्थान कहलाता है और
उस स्थान तक बाहर गया। खोपड़ी का स्थान कौन सा है? गोलगोथा। जोर से बोलो, गोलगोथा।
इब्रानी में गोलगोता।
हाँ, इब्रानी भाषा में गोलगोथा है, श्रापित जगह है। हालेलुया। मौत, मौत की जगह। उधर जो जो व्यक्ति, अ, जो जो व्यक्ति क्रिमिनल्स थे उनको चढ़ाते थे। उस जगह पर परमेश्वर यीशु मसीह को खड़ा करके क्रूस पे चढ़ाया गया। क्यों? ताकि हमारे श्राप को उसने ले लिया, ताकि हमें और आपको आशीष दे। चैट में लिखो, मेरा श्राप को ले लिया, अब मैं श्रापित नहीं, अब मैं आशीषित हूं। जैसा उत्पत्ति एक उसका अट्ठाईस में लिखा है, परमेश्वर ने मुझे आशीष किया और कहा फूलो फलो और पृथ्वी पे भर जाओ। उसके लिए हम, यस I am blessed, Sudarshini लिखता है, यस। हर रोज बोलो मैं आशीषित हूं। क्यों? क्योंकि यीशु मसीह ने श्राप को ले लिया, मेरा सारी श्राप को ले लिया, ताकि मुझे और आपको अनंत काल के आशीष दे। इसलिए यीशु मसीह यूहन्ना दस उसका दस में लिखा है, चोर आता है चोरी करने, घात करने, नाश करने के लिए, पर यीशु कहता है कि मैं आया ताकि तू जीवन पाए, बहुतायत से जीवन पाए। आज से मेरा और आपका जीवन आशीष में जीवन होने, बहुतायत का जीवन होने, अलौकिक जीवन होने।
इसलिए हम बोलते हैं मेरा परमेश्वर सुपर नेचुरल है, वो मुझे सुपर नेचुरल बनाया ताकि मैं सुपर नेचुरल कार्य करें। मेरा श्राप को ले लिया और मुझे वो आशीष किया। एक्सचेंज हुआ क्रूस पर, यीशु की मौत पर एक्सचेंज हुआ। मेरा सब कुछ यीशु ले लिया और यीशु का सब मुझे मिल गया। हाथ उठा के बोले धन्यवाद यीशु। कितने लोगों को आपका चाहिए, कितने लोगों को यीशु का चाहिए? यीशु आपके लिए कर दिया। आमीन। अठारहवां वाक्य,
वह उन्हें, उन्होंने, वहाँ उन्होंने उसे और उसके साथ और दो मनुष्य को क्रूस पर चढ़ाया।
व-, वहाँ उन्होंने, हाँ, उसे और उसके साथ
और दो मनुष्य को क्रूस पर चढ़ाया।
और दो मनुष्य को क्रूस पर चढ़ाया। आमीन, हालेलुया। आपको कितने लोगों को मालूम है दो चोर को यीशु मसीह के साथ, यीशु मसीह को बीच में और दाएँ और बाएँ दो चोरों को
चढ़ाया।
चढ़ाया गया। हालेलुया। वो चोर था, डकैत था, गुनाह किया था, और यीशु मसीह कोई गुनाह नहीं, हमारा गुनाह को लेकर उसने उस गुनाह को नष्ट कर दिया। हाथ उठा के बोला मेरा गुनाह खत्म और मेरी आशीष चालू। हाँ, हालेलुया। बीच में यीशु मसीह और दोनों और दो चोर लोग को, जो डाकुओं को, वो ऐसे ही लिखा गया था भविष्यवाणी के दौर यशायाह के किताब में लिखा गया था। आमीन, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। कितने लोग सुन रहे हैं? आमीन। जो प्रोफेसी है, जो प्रोफेसी है 700 साल पहले, यीशु मसीह आने के 700 साल पहले प्रोफेट यशायाह लिखता है, कहता है, हालेलुया, वही पूरा हो रहा है। आमीन। कोई बोलता है ना यीशु मसीह मरा नहीं, उनकी बात सुनने का नहीं। यीशु मसीह वचन में बार बार लिखा है। क्यों? इसलिए हम प्रभु के मेज लेते हैं, क्योंकि यीशु मसीह मरा, उसके मौत को मैं याद देना। अगर यीशु मसीह नहीं मरा रहता तो हम प्रचार ही नहीं कर पाते। यीशु मसीह मरा करके हम प्रचार करें, यीशु मसीह जी उठा करके हम प्रचार करते। यीशु मसीह आज स्वर्गों में है, बाइबल कहती है, और वो जल्द मेघों पे आने वाला मुझे और आपको उठाने के लिए, हमें रैप्चर करने के लिए। जोर से बोलो, मैं रैप्चर के लिए तैयार हो रहा हूं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। प्रभु, प्रभु सब कुछ प्रोफेटिकली बोला है भविष्यद्वक्ताओं के द्वारा, और उसे परमेश्वर एक एक पूरा करा। कई बातों को पूरा किया, कई बातों को पूरा करने वाला। हालेलुया। यीशु मसीह बादलों में आने वाला प्रोफेटिक है और जल्दी से वो पूरा होने वाला है। अगला बड़ा घटना, यीशु मसीह बादलों पर आएगा, मुझे और आपको बादलों पर यीशु मसीह मिलाए, मिलेंगे, उसको बोलते हैं रैप्चर। उसके बाद सेकंड कमिंग बाद में होगा, 7 साल के बाद, 7 साल कलयुग के बाद, ट्रिबुलेशन के बाद, एंटी क्राइस्ट और शैतान को हमेशा के लिए, हजारों साल के लिए जब, अ, गहरा, अ, ना खत्म होने वाला कुंड में डाला जाएगा, तब हम नए आकाश और नए धरती पर यीशु मसीह के साथ कलीसिया राज्य करने आएँगे। आमीन। ओके, आगे पढ़ेंगे।
एक को इधर और एक को उधर, और बीच में यीशु।
दो चोर को, एक दाहिने और एक बाएँ, और बीच में यीशु मसीह को।
और पिलातुस ने एक दोष पत्र लिखकर क्रूस पर लगा दिया।
पिलातुस ने, न्याय करने वाला पिलातुस ने दोष पत्र लिखकर
क्रूस पर लगा दिया।
क्रूस पर लगा दिया। उसमें यह लिखा था,
यीशु नासरी यहूदियों का राजा।
यीशु नासरी यहूदियों का राजा।
यहूदियों का
वो, वो, वो गलत फहमी को लिखकर उसे क्रूस पे चढ़ा दे। हालेलुया। जबकि कोई दोष नहीं पाया गया, यीशु मसीह पर कोई दोष नहीं पाया गया। हालेलुया। पर हमारे लिए दोषी ठहरा है, ताकि हम और आप श्राप से, रोग से, नरक से बच जाए। हाथ उठा के बोले, धन्यवाद यीशु, आपने मेरा सब कुछ ले लिया ताकि मुझे आप अनंत काल के जीवन दे। हालेलुया। हाँ, पिलातुस ने एक दोष पत्र लगाकर, जब भी क्रूस पर किसी को चढ़ाता है दोष पत्र लिखने का, आमीन, दोनों चोरों को उनका तो दोष पत्र डाकू चोर करके लिख सकता है क्योंकि वो पकड़ा गया था। पर यीशु मसीह में क्या लिखा, दोष पत्र क्या लिखा है?
यीशु नासरी यहूदियों का राजा।
यीशु नासरी यहूदियों का राजा है। यीशु नासरेत का यीशु मसीह यहूदियों का राजा है। हाँ, यह दोष पत्र बीसवां वाक्य,
यह दोष पत्र बहुत यहूदियों ने पढ़ा, क्योंकि वह स्थान जहाँ यीशु क्रूस पे चढ़ाया गया था नगर के पास था, और पत्र इब्रानी और लतीनी और यूनानी में लिखा हुआ था।
हम्म, अनेक भाषाओं में लिखा हुआ था क्योंकि यहूदी लोग उसे जाने यीशु मसीह ने क्या दोष किया कि यहूदियों का, वो यहूदियों का नहीं पूरा जगत का राजा है। हालेलुया। यीशु मसीह मेरा राजा है। कितने लोग घमंड से कहेंगे यीशु मसीह मेरा राजा है। हालेलुया। पिलातुस ने यीशु मसीह को पहचाना नहीं, रिकग्नाइज नहीं किया, इसलिए वो पागल होकर मर गए। हमारा आप यीशु मसीह को राजाओं का राजा रिकग्नाइज किया, पहचान किया, इसलिए हम राजा होकर प्रभु की महिमा करेंगे। हालेलुया। कितना लोग सुन रहा है?
जोर से बोलो, मेरा राजाओं का राजा है यीशु मसीह, मेरा प्रभुओं का प्रभु है यीशु मसीह। जब हम वो पहचान दे लेंगे, पहचान प्राप्त करेंगे, पहचान को ग्रहण करेंगे, पहचान को अनुभव करेंगे, तो स्वर्ग राज्य हमारा है। क्योंकि स्वर्ग राज्य में राजाओं का राजा, प्रभुओं का प्रभु राज्य करता है। हालेलुया। यह दोष पत्र बहुत से यहूदियों ने पढ़ा और वह स्थान जहां यीशु क्रूस पर चढ़ाया गया था नगर के पास था।
और
पत्र इब्रानी, लतीनी और यूनानी में लिखा हुआ था। आमीन। ओके।
तब यहूदियों ने, यहूदियों के महायाजकों ने पिलातुस से कहा, यहूदियों का राजा मत लिख, परंतु यह कि उसने कहा मैं यहूदियों का राजा हूँ।
तब यहूदियों ने, हाँ, हाँ, मत लिख, उसने कहा, यीशु मसीह जो कहा है सत्य कहा है। हालेलुया। कितने लोग सुन रहे हैं? जोर से बोलो, यीशु मसीह जो कहा है सत्य कहा है। चिल्ला के बोलो, सत्य कहा है। हालेलुया। उसने कहा, इसलिए उसको क्रूस पे चढ़ा। वो यीशु मसीह जो भी कहता है वो सत्य है भाई, उसमें दो चिंता नहीं, एक ही चिंता। वो यहूदियों का नहीं, सारा जगत का राजा है। हाँ, यह दोष पत्र बहुत से यहूदियों ने पढ़ा। तब यहूदियों ने प्रधान याजक, याजकों ने पिलातुस से कहा,
उनसे कहे कि मैं, उसने कहा कि मैं यहूदियों का राजा हूँ।
हाँ, कि यीशु मसीह ने कहा कि मैं यहूदियों का, उसलिए वो दोष लगा। हालेलुया। और जो यीशु कहता है वो, इसलिए यीशु मसीह का वचन कहते हैं, यीशु मसीह कल, आज, हमेशा के लिए वही समान है, वो बदलता नहीं। वो यहूदियों का राजा बोल दिया तो यहूदियों का राजा है, वो जगत का राजा बोल दिया तो जगत का राजा, उसमें कोई दो राय नहीं। जोर से बोलो, मैं विश्वास करता हूँ यीशु मसीह जो भी बोलता हूं मैं विश्वास करता हूं। वो मेरा परमेश्वर है, वो मेरा राजाओं का राजा है, वो मेरा प्रभुओं का प्रभु है। हालेलुया। इसलिए हम राज्य करेंगे क्योंकि यीशु मेरा राजा है। हालेलुया। हम राजा है। जोर से बोलो, मैं राजा हूं, इसलिए मैं हुक्म करता तो प्रभु उसे पूरा करता है, पवित्र आत्मा उसे पूरा करता है। हम्म।
पिलातुस ने उत्तर दिया
पिलातुस ने उत्तर दिया,
कि मैंने जो लिख दिया वो लिख दिया।
मैंने जो लिख दिया वो लिख दिया। हालेलुया, प्रेज the Lord. मैंने जो दोष पत्र लिख दिया वो लिख दिया। हालेलुया। ओके, आगे।
तब सिपाही यीशु को क्रूस पर चढ़ा चुके,
तब सिपाही यीशु को
क्रूस पर चढ़ा चुके
यीशु को क्रूस पर चढ़ाए चुके,
तो उसके कपड़े लेकर चार भाग किए,
उसके कपड़े लेकर
चार भाग किए, हर सिपाही के लिए एक भाग, और कुर्ता भी लिया, परंतु कुर्ता बिन सियोन ऊपर से नीचे तक बुना हुआ था, इसलिए उन्होंने आपस में कहा, हम इसको न फाड़े, परंतु इस पर चिट्ठी डाले कि वह किसको का किसका होगा।
चार भाग किए। हाँ, हम्म, क्योंकि यीशु मसीह का वस्त्र बहुत मूल्य था। हालेलुया। भजन संहिता में लिखता है उसका वस्त्र को वो चिट्ठी डालकर प्रोफेसी भी किया गया था। ये बात को हर चीज जो यीशु मसीह के जीवन में हुआ था वो पहला प्रोफेसाई किया गया, सालों साल, हजारों साल पहले। अब वही बात को परमेश्वर पूरा करता है। Hallelujah, praise Lord. उसी तरह हमारे जीवन में परमेश्वर जो प्रोफेसाई किया, अगर आप विश्वास करेंगे तो आपके जीवन में वो होता रहेंगे और वो आशीष और आशीष और महिमा पे महिमा मेरा यीशु लेके जाएँगे। जोर से लो, बोलो मैं प्रोफेटिक हूँ, क्योंकि प्रभु मेरे जीवन में प्रोफेसाई किया। मेरा जीवन ऐसे ही नहीं है, परमेश्वर की बोली पे मैं चलता हूँ। पत्रोस जब यीशु मसीह के बोली पर चला, चमत्कार पर चला, पानी पर चला। हमको परमेश्वर की बोली, वो मेरे लिए प्रोफेटिक है, वो मेरे लिए प्रोफेसाई किया है। अब उसका प्रोफेसी मेरे लिए भलाई के लिए। कितना लोग सुन रहे? हालेलुया। जोर से बोलो, मेरे जीवन में मेरा यीशु मसीह प्रोफेसाई किया, भविष्यवाणी किया, मैं उसे पकड़ूँगा और मैं उस पर चलूँगा और प्रभु की महिमा को देखूँगा। हालेलुया। ओके, सैनिक लोग क्या किया, वो फाड़ के लेने वाले थे, पर किसी ने बोला नो, फाड़ के नहीं, चिट्ठी डालेगा, जिसके पास जाएँगे वो लेंगे। और चिट्ठी डाला और वो उसके कपड़ों को लिया। ओके, पढ़ेंगे।
तब सिपाही पर इसीलिए यह इसलिए हुआ कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी हो,
ये इसलिए हुआ, हाँ, भजन संहिता में लिखा गया, यशायाह में लिखा गया, पवित्र शास्त्र की वचन वो प्रोफेटिक था।
पूरी हो कि उन्होंने मेरे कपड़े आपस में बांट लिए और मेरे वस्त्र पर चिट्ठी डाली।
हाँ, और मेरे वस्त्र कपड़े बांट लिए और मेरे वस्त्र पर चिट्ठी डाली,
तो सिपाही ने ऐसा ही किया,
और सिपाही ने ऐसे ही किया।
ऐसा ही किया।
वो लोग अलग नहीं कर सकते, वो प्रोफेट, वो प्रोफेटिक है, वैसे ही होने का है। परमेश्वर का वचन वैसे ही होगा। कितना लोग विश्वास करेंगे? उसके कोड़े खाने से मैं चंगा हूँ तो वैसे ही होगा, मैं चंगाई पाएगा।
मैं सिर बनूँगा, पूछ नहीं तो मैं सिर बनूँगा। मेरे टोकरी भर कर बहेगा तो पक्का भर के बहेगा, कोई कमी घटी नहीं। यहोवा मेरा चरवा, मुझे कोई घटी नहीं, तो मुझे कोई घटी नहीं। हालेलुया। हाँ
परंतु यीशु के क्रूस के पास उसकी माता और उसके माता की बहन मरियम, क्लो, क्लोपास की पत्नी और मरियम मग-, मगदलीनी खड़ी थी।
हाँ, और यीशु के क्रूस के पास उसकी माता, माता मरियम, उसकी बहन और क्लेयोफास और मरियम मगदलीनी खड़ी थी। आमीन। इन बहन लोग, मम-, उसका यीशु मसीह का माता जी। हालेलुया। कई लोग यीशु मसीह का मम्मी को आराधना करते हैं, किसी को बोलो गलत है। माता मरियम आदर की होगी, पर उधर क्या लिखा है, पढ़ो क्या लिखा है।
उसकी माता
उसकी माता,
और उसकी माता की बहन मरियम,
हम्म, माता की, माता की, माता की मरियम बहन,
क्लोपस की पत्नी और मरियम मगदलीनी खड़ी थी।
माता मरियम मगदलीनी खड़ा था। आमीन। हम माता मरियम के आदर करते हैं, पर यीशु मसीह परमेश्वर है। आमीन। हम, हम मरियम से प्रार्थना नहीं करते, मरे हुए लोगों से प्रार्थना नहीं करते। आज कई लोग मरियम से प्रार्थना करते हैं। नो, प्रार्थना मनुष्य से नहीं करते, मनुष्य परमेश्वर से करते, उसको प्रार्थना बोलते। कितना लोग सुन रहे? हालेलुया। कोई भी सेंट हो, हम प्रार्थना किसी भी सेंट से नहीं करते। आमीन। आज पूरी दुनिया अनेक लोग सेंट लोग से प्रार्थना करते हैं। आमीन। ओके, आगे पढ़ेंगे। यीशु मसीह कहता है, हे स्त्री, हाँ,
यीशु ने अपनी माता और उसके चेलों जिससे वह प्रेम रखता था,
यीशु अपनी माता और उस चेले,
उस चेले को जिससे वह प्रेम रखता था,
क्यों ऐसा लिखा जिससे वो प्रेम रखता है, क्या बाकी चेलों से नहीं? क्योंकि ये किताब यूहन्ना ने लिखा, इसलिए वो बोलता है, वो लिखता है वो चेले जिससे परमेश्वर प्रेम करता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह सारे चेले, इवन यूदा से भी प्रेम करते थे। हालेलुया। इवन यूदा को भी लास्ट मोमेंट में बोला, तू जिस काम के लिए आया करके जा, पकड़वाने आया पकड़वा के जा।
वो सारे चेलों से प्रेम करते थे। पर इधर हम देखते हैं क्या लिखा है, यूहन्ना लिखता है जिस चेले से वो अधिक प्रेम करते थे। हाँ, क्या लिखा है?
यीशु ने अपने माता और उस चेले को जिससे वह प्रेम रखता था पास खड़े देखकर अपनी माता से कहा, हे नारी देख, यह तेरा पुत्र है।
अभी जब यीशु मसीह बात कर रहा है, वो बेटा के समान नहीं, वो परमेश्वर के समान बात कर रहा है। नहीं तो वो बोलता है ये मम्मी। आमीन। इवन दाखरस जब पहला चमत्कार यीशु मसीह किया, कल तक यीशु मसीह अपनी मा, माता मरियम को मम्मी बोलते थे, पर उस पर उसने बोला हे स्त्री तेरा क्या काम। उस जगह पर परमेश्वर अपनी अधिकार को इस्तेमाल कर रहा था। वो माता मरियम का बेटा नहीं, वो परमेश्वर की अधिकार से बात कर रहा था। इधर भी वही लिखा है, देखो क्या पढ़ा, पढ़ो लिखा है, हे नारी, माता मरियम को बोलते हे नारी
हे नारी देख, यह तेरा पुत्र है।
ये तेरा पुत्र है। जो चेले लोग, उनके चेले लोग, उनका दोस्त था, ये तुम्हारे पुत्र है, आज से मैं तुम्हारा पुत्र नहीं, क्योंकि उस जगह पर परमेश्वर के अधिकार से वो बात कर रहा था।
और
हालेलुया।
तब उस चेलों से कहा, यह मेरी माता है।
तब उस चेलों से कहा, यह मेरी माँ, तेरी माता है, मेरी माता नहीं, हाँ ये तेरी माता है।
यह, ये तेरी माता है। और उसी समय वह चेला उसे अपना घर ले गया।
और फिर माता मरियम को वो चेले अपने घर लेके गए। आमीन। परमेश्वर सबका ख्याल करता है, वो जानता है आज के बाद मैं मा-, मरियम के साथ नहीं रहेंगे, इसलिए वो बोलता है ये तेरा मम्मी है और वो चेले तेरे बच्चे हैं। अब ये उनके घर जाता है। आमीन। यीशु मसीह, यीशु मसीह का सारा चीज प्रोफेटिक है भाई। हजारों साल पहले हर कदम, हर चीज को लिखा गया वचन में, यशायाह में भविष्यद्वक्ता के द्वारा, छोटा भ-, भ-, भविष्यद्वक्ता के द्वारा लिखा गया। उन बातों को स्टेप बाय स्टेप परमेश्वर पूरा कर रहा है। हालेलुया। कितना लोग सुन रहे हैं? आप अगर हम परमेश्वर की वाणी को सुनता है, परमेश्वर के वचन को सुनता है, हमारा स्टेप्स को, हमारे कदमों को प्रम-, परमेश्वर अभिषेक किया है। और है, हर व्यक्ति जो मेरी आवाज सुन रहा है, आपके जीवन में हर रोज आशीष पे आशीष, महिमा पे महिमा मेरा प्रभु लेके जाएँगे। पर हमको प्रभु यीशु मसीह पर सौ टका विश्वास करने का, वो हमें छोड़ेगा नहीं, वो हमें त्यागेगा नहीं। हमारे जीवन के हर पहलू पर वो कार्य करता है। जोर से बोलो, मेरा जीवन के हर पहलू पर कार्य करता है। हमको प्रभु के साथ, पवित्र आत्मा के साथ एक हो जाने का है। हालेलुया। उसकी मौत को याद करने का। मेरे लिए मरा। अगर धरती में मैं अकेला व्यक्ति रहता, फिर भी मेरा यीशु मेरे लिए मरता, मुझे बचाने। हालेलुया। इतना प्रभु मुझसे और आपसे प्रेम करता है। कितना लोग कहेंगे आज से मैं उस प्रभु से प्रेम करूंगा, उसका लहू को मैं इस्तेमाल करूंगा। हालेलुया। पिछले संडे का वीडियो बार बार देखिए, लहू की सामर्थ। लहू बोलता है। आबेल का लहू अगर जमीन से पुकारता है तो यीशु मसीह का लहू आप जब लगाएंगे स्वर्ग से, आपके लिए पुकार, आपके लिए पुकारेगा और आपके लिए बैकअप करेगा। परमेश्वर का स्वर्ग की फोर्स आपके साथ। शैतान आपका बाल भी बांका नहीं बिगाड़ सकता। इसलिए यीशु मसीह के हर बातों को क्रूस पे चढ़ाना जाना, मरना, गाड़ा जाना और तीसरे दिन जी उठना और जल्दी वो मेघों में आना, हमको सौ टका विश्वास करेंगे। जब हम विश्वास करेंगे परमेश्वर की महिमा पर हम चलेंगे। अगर आज तक आप यीशु मसीह को नहीं जानते, ये वीडियो में आप आए, ऐसे नहीं आया, मेरे यीशु आपसे प्रेम करता है इसलिए आप आए। जल्दी से हम देखेंगे आज हमने क्या देखा। यीशु ने हमारे श्रापों को ले लिया और हमें आशीष। आप कोई भी होने दे, अगर आप मनुष्य मानव जाति है, आपका श्राप को यीशु मसीह ले लिया और आपको आशीष दिया। वचन बाइबल के हर बातों को प्रभु पूरा करता है। अगर वो लिखा है, जैसा शैतान बोला ना, लिखा है, यीशु मसीह ने बोला ऐसे ही लिखा है, उसका मुंह तोड़ जवाब यीशु मसीह वचन से ही नहीं। यीशु के हर वचन में मैं विश्वास करता हूं। हमको विश्वास करने का, यीशु की बोली पे हम चलते हैं। पतरस यीशु मसीह के बोली पे चला, चमत्कार पर चला। कितने अधिक इन दिनों में और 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 चमत्कार होंगे। यीशु ने जो कहा है वैसे ही होगा। कितना लोग विश्वास करेंगे? उसका वचन जो वो भेजा है बिना काम किए वापस परमेश्वर के पास नहीं जानता। पर किसके लिए काम करेगा? जो बोलता है, जो अपने दिल को वचन से भरता है। परमेश्वर सबका ख्याल करता है। अपनी आंखें बंद करिए, समर्पण करिए। वो यीशु आपके मुंह से सुनना चाहता है कि यीशु आपका प्रभु है। इसलिए मेरे पीछे चमत्कारी प्रार्थना जोर से मिले। हे स्वर्गीय पिता, मैं आपके चरणों में आता हूँ, जाने अनजाने में मुझसे जो भी पाप हुआ मुझे तू क्षमा कर, अपने लहू से धोकर शुद्ध कर, पवित्र कर।
हे स्वर्गीय पिता, आपके चरणों में जाने अनजाने में मुझसे जो भी पाप मुझे तू क्षमा अपने लहू धोकर शुद्ध कर, पवित्र कर।
आप मेरे लिए आया, मारा गया, दफनाया गया, जी उठा, आज मेरे लिए अब जिंदा है, मेरे दिल में आज है।
आप मेरे लिए आए, मारा गया, मैं गया, जी उठा। आज मेरे लिए जिंदा है, मेरे दिल में आ जा।
आज से यीशु मेरा प्रभु है।
आज से यीशु मेरा प्रभु है।
आप मेरे लिए कालवरी क्रूस पर चढ़ा, मौत को अपनाया ताकि मुझे मौत से आजादी मिले और अनंत काल के जीवन दे।
आप मेरे लिए कलवरी क्रूस पे चढ़ा, मौत को अपनाया ताकि मुझे मौत से आजादी मिले, अनंत काल का जीवन।
धन्यवाद यीशु, आपने मेरे लिए, मेरी जिंदगी के लिए सब कुछ कर दिया।
धन्यवाद यीशु, ने मेरे लिए, मेरे जिंदगी के लिए सब कुछ कर दिया।
मैं उसे अपनाता हूँ।
उसे अपना पवित्र आत्मा मुझे मदद कर, मुझे सिखा, यीशु के नाम से मांग, आमीन।
पवित्र आत्मा मुझे मदद कर, मुझे सिखा, यीशु के नाम से माँगता हूँ। और सब कहेंगे प्रभु इन वचनों से आप सबको बहुत बहुत आशीष कर।